हेलो नमस्कार, मैं हूं तन्वी सिन्हा और आप देख रहे हैं बिज तक। अगर आप WhatsApp यूजर हैं तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। WhatsApp ने अपने करोड़ों यूजर्स के एक्सपीरियंस को और बेहतर बनाने के लिए आखिरकार उस शानदार फीचर को रोल आउट करना शुरू कर दिया है जिसका यूजर्स को लंबे समय से इंतजार था। इस नए फीचर का नाम कम्युनिटीज है। कम्युनिटीज के ग्लोबल रोल आउट का ऐलान करते हुए मार्क जुकरबर्ग ने बताया कि ये आने वाले कुछ महीनों में WhatsApp के सभी यूजर्स तक पहुंच जाएगा। इतना ही नहीं, कम्युनिटी के अलावा WhatsApp में तीन और नए फीचर्स की एंट्री हुई है। जानेंगे इसके बारे में भी, लेकिन चलिए पहले ये समझ लेते हैं कि आखिरकार कम्युनिटीज फीचर का मतलब क्या है और इससे यूजर्स को क्या फायदा मिलेगा। तो बता दें, इस फीचर का ऐलान इसी साल किया गया था। इस फीचर का मकसद ग्रुप में होने वाली चैट को पहले से बेहतर बनाना है। ये सब groups, multiple threads, announcement channel और बहुत कुछ को इनेबल कर ग्रुप को बेहतर बनाता है। वहीं सभी एंड टू एंड इंस्क्रिप्शन के जरिए सुरक्षित है ताकि आपके मैसेजेस प्राइवेट रहे। इस फीचर के जरिए अब एडमिन को ग्रुप मैनेज करने में बहुत मदद मिलेगी। WhatsApp ने कम्युनिटीज को डायरेक्टरी ऑफ ग्रुप्स के तौर पर बताया है और हर कोई प्लेटफॉर्म पर अपनी एक कम्युनिटी बना सकेगा। उसे ज्वाइन करने के लिए मल्टीपल ग्रुप को इनवाइट कर सकते हैं। हालांकि कम्युनिटीज बनाने और उसे मैनेज करने की जिम्मेदारी एडमिन की होगी। एडमिन यह चुन सकेंगे कि कौन से ग्रुप्स कम्युनिटी का हिस्सा होंगे और कौन नहीं। इन ग्रुप को एडमिन की ओर से इनवाइट स्वीकार करने के बाद ही कम्युनिटी में ऐड किया जा सकेगा। इसके लिए वे नए ग्रुप्स बना सकते हैं या पहले से मौजूद ग्रुप्स को आपस में लिंक भी कर सकते हैं। एडमिन के पास किसी ग्रुप या मेंबर को हटाने की भी ताकत होगी। इसके अलावा यूजर्स के पास एब्यूज रिपोर्ट करने, अकाउंट ब्लॉक करने और न चाहने पर कम्युनिटीज छोड़ने का ऑप्शन भी होगा। कम्युनिटी में यूजर्स के फोन नंबर भी छिपे रहेंगे। WhatsApp के अनुसार कम्युनिटीज का सबसे ज्यादा फायदा उन यूजर्स को होगा जो आपस में गहरा संबंध रखते हैं। स्कूल और इससे जुड़े बिजनेस इसका अच्छा एग्जाम्पल है। इनमें कई सारी चीजें कॉमन होती है। स्कूली बच्चों के पेरेंट्स, लोकल क्लब और यहाँ तक कि छोटे वर्क प्लेस भी अपनी बातचीत और हर दिनों के कामों के लिए WhatsApp का इस्तेमाल करते हैं। WhatsApp के नए फीचर से इन्हें अपनी बातचीत ऑर्गेनाइज करने के लिए ज्यादा टूल्स मिलेंगे। इन ग्रुप्स को अपनी प्राइवेसी सुरक्षित रखने के लिए ऐसे तरीकों की जरूरत होती है जो सोशल मीडिया से अलग हो। खास बात है कि WhatsApp कम्युनिटीज की चैट्स को सेफ रखने के लिए आने वाले दिनों में कई और अपडेट लाएगा। वहीं जैसे कि हमने WhatsApp में और तीन नए फीचर्स की एंट्री के बारे में आपको बताया, WhatsApp ने ग्रुप चैट अनुभव को बेहतर बनाने के लिए और ज्यादा सुविधाएं जारी की है। इनमें इन चैट पोल क्रिएट करने के अलावा 32 लोगों के साथ वीडियो कॉलिंग और 1024 यूजर्स के साथ ग्रुप चैट करना शामिल है। अभी तक आप एक ग्रुप में 200 से अधिक लोगों को नहीं जोड़ सकते थे।
वहीं emoji reaction, large file sharing, feedback और एडमिन डिलीट जैसे खास फीचर को भी अब किसी भी ग्रुप में इस्तेमाल किया जा सकेगा। हालाँकि ये सब टूल्स यूजर्स को कम्युनिटीज में ज्यादा काम आएँगे। बता दें, WhatsApp ने इन चैट पोल फीचर की टेस्टिंग फीचर को रोल आउट करने से बहुत पहले शुरू कर दी थी। जैसा कि बीटा एडिशन पर देखा गया है, WhatsApp आपको इन चैट पोल पर एक प्रश्न बनाने देगा और आपको ऐप के भीतर एक अलग स्क्रीन में आप 12 संभावित उत्तर जोड़ सकते हैं। WhatsApp ने अभी तक यह खुलासा नहीं किया है कि यह फीचर कैसे दिखाई देगा। लेटेस्ट सुविधाओं को पाने के लिए आपको अपने WhatsApp को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से अपडेट करना होगा। इसके साथ ही कंपनी की तीसरी तिमाही की अर्निंग कॉल के दौरान सीईओ मार्क जकरबर्ग ने कहा कि पेड मैसेजिंग एक और अवसर है जिसे हम टैप करना शुरू कर रहे हैं। जकरबर्ग ने विश्लेषकों को बताया कि हमने भारत में WhatsApp पर एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया और यह हमारा पहला एंड टू एंड शॉपिंग अनुभव था, जिसने मैसेजिंग के माध्यम से चैट बेस्ड कमर्शियल क्षमता को दिखाया। कंपनी के नए आईटी नियमों का पालन करते हुए सितंबर महीने में भारत में 26 लाख से ज्यादा आपत्तिजनक अकाउंट को बैन किया गया, जिन्हें अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर और ज्यादा जिम्मेदारी के साथ रिवाइज किया जा रहा है। डाटा बताते हैं कि मैसेजिंग प्लेटफॉर्म, जिसके देश भर में लगभग 50 करोड़ से ज्यादा यूजर्स हैं, भारत में सितंबर में छह सौ छियासठ शिकायत रिपोर्ट मिली और एक्शन रिकॉर्ड 23 रहा। उम्मीद है आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बिजनेस जगत की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बिज तक।